नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं gemsoline capsule के बारे में। इस कैप्सूल के फ़ायदे, नुकसान और इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिनों तक इस्तेमाल करना होता है, इन सभी बातों को भी इस विडियो में बताएंगे, तो विडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए Apna Doctor Raj को कीजिए Subscribe, साथ में घंटी वाले निशान को दबाना ना भूलेगा। दोस्तों, gemsoline capsule आते हैं मेडले कंपनी के और इसका एमआरपी है डेढ़ सौ रुपये दस कैप्सूल का। लेकिन दोस्तों ये एक जेनरिक दवाई है तो हो सकती है आपको किसी केमिस्ट शॉप पे कम रेट में भी मिल जाए। दोस्तों जो इसमें फॉर्मूला है वो है calcitriol, calcium carbonate and zinc soft gel capsule. तो चलिए अब बात करते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों इस कैप्सूल का उपयोग शरीर में होने वाली कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए किया जाता है। दोस्तों इस कैप्सूल का उपयोग हड्डियों को मजबूत करने के लिए किया जाता है। गर्भावस्था में जब लेडीज़ को ज़रूरत पड़ती है, ज़रूरत क्या वैसे भी इसको खिलाते ही खिलाते हैं कैल्शियम को प्रेगनेंसी में, तो उस टाइम पे इस कैप्सूल को भी दिया जा सकता है कि गर्भावस्था में, ताकि बच्चे की ग्रोथ अच्छे से हो सके। जब किसी पेशेंट को फ्रैक्चर वगैरह हो जाता है, हड्डी वगैरह टूट जाती है किसी की, तो भी इस कैप्सूल को दिया जाता है। ऑस्टियोपोरोसिस की दिक्कत में भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। हड्डियों को मजबूत बनाना, जैसे कि मैंने अभी कहा है आपको, रीढ़ की हड्डी को भी ये मजबूत बनाती है। साथ ही साथ खून की कमी को भी ये पूरा करता है कैप्सूल। ऑस्टियोआर्थराइटिस, रूमेटॉइड आर्थराइटिस जैसी दिक्कत में भी इसका उपयोग किया जाता है। और हड्डियों से कई बार कट-कट की आवाज़ आती है, उठने बैठने में, घुटनों में से आती है कड़क कड़क की आवाज़, तो उस कंडीशन में भी डॉक्टर जो है पेशेंट को रिकमेंड करते हैं। जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, मांसपेशियों की कमज़ोरी और शारीरिक कमज़ोरी जैसी समस्याओं में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इस कैप्सूल का उपयोग रोज़ एक कैप्सूल खाया जाता है और जैसी मरीज की कंडीशन होगी उसी प्रकार से डॉक्टर बता सकते हैं। हो सकता है आपको दो, दो टाइम भी बता सकते हैं डॉक्टर, तो जैसी पेशेंट की कंडीशन के हिसाब से डॉक्टर बता सकते हैं आपको एक या दो टाइम। इसे लगातार इस्तेमाल किया जाता है। हो सक जैसी मरीज की कंडीशन होगी, अगर मान लीजिए कम दिक्कत है तो हो सकता है महीने दो महीने बताएं, या फिर तीन महीने भी बता सकते हैं, चार महीने भी बता सकते हैं, क्योंकि कैल्शियम थोड़ा लॉन्ग टर्म चलता है, थोड़ा लंबे समय के लिए डॉक्टर बताते हैं पेशेंट को। तो दोस्तों इसका उपयोग आपने अपनी मर्जी से तो नहीं करना है, क्योंकि इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे कि पेट में कब्ज़ बनना, पेट दर्द होना, दस्त लगना, मुंह सूखना, सिर दर्द होना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं, तो इसे आप अपनी मर्जी से इस्तेमाल ना करें। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये विडियो अच्छा लगा हो तो विडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को Subscribe करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।